नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की ये वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये वीडियो केवल डिफेंस के लिए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए और आपको मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि आप अगर डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। तो दोस्तों ये डिफेंस से संबंधित जनरल नॉलेज है जो मैं आपको बता चुका हूँ पहले से। इस वीडियो में केवल दस क्वेश्चन होंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर वन है, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। ऑप्शन हैं आपके, option A Rakesh Sharma, option B Naresh Sharma, option C Ravi Sharma and option D Rahul Sharma. तो दोस्तों आपके लिए ये बात का पता भी होगा और अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि क्वेश्चन नंबर वन का जो करेक्ट आंसर है वो है राकेश शर्मा। मतलब अंतरिक्ष में जो प्रथम भारतीय गए थे उनका नाम था राकेश शर्मा। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है option A Rakesh Sharma. Next question की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, national botanical garden किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है आपके, option A Lucknow, option B Rewa, option C option C है दोस्तों आपका जयपुर एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इसका क्वेश्चन का इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए लखनऊ। तो नेशनल बॉटनिकल गार्डन जो है वो लखनऊ शहर में स्थित है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार ये एग्जाम में आता रहता है और ज़्यादातर स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं। मैंने ज़्यादातर स्टूडेंट से बात की है तो पता चला है कि वो नेशनल बॉटनिकल गार्डन अगर इसमें बेंगलोर ऑप्शन होता है तो वो बेंगलोर के लिए लगा देते हैं। तो दोस्तों जो आपका बिल्कुल ही गलत है, तो यहाँ पर जो नेशनल बॉटनिकल गार्डन है वो लखनऊ में स्थित है। क्वेश्चन नंबर टू का correct answer option A Lucknow. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर थ्री, भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ है? भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ है? ऑप्शन हैं आपके, option A Pataliputra, option B Vaishali, option C Kapilavastu and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ पर है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री का जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन बी वैशाली। भगवान महावीर का जो जन्म स्थान है वो दोस्तों वैशाली में है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
भगवान महावीर का जन्म स्थान वैशाली में है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 28 फरवरी, ऑप्शन बी है दोस्तों 25 फरवरी एंड ऑप्शन सी है आपका 12 जनवरी एंड दोस्तों लास्ट ऑप्शन है आपका ऑप्शन डी 26 मार्च। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि विज्ञान दिवस जो है दोस्तों वो मनाया जाता है 28 फरवरी के लिए। तो विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 28 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, महाद्वीपों की संख्या कितनी है? तो महाद्वीपों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी चार एंड ऑप्शन डी आठ। तो दोस्तों महाद्वीपों से मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। महाद्वीपों से संबंधित है दोस्तों, जैसे हमारा एशिया महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप है, इसी तरह से महाद्वीपों की संख्या पूरे वर्ल्ड में कितनी है? तो दोस्तों महाद्वीपों की संख्या जो है पूरे वर्ल्ड में वो सात है। मतलब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सात। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो Shiva Online Classes करके आप टाइप भी कर सकते हैं और ये लिंक जो दिया हुआ है इसकी पीडीएफ आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उस तो आपको इस लिंक पे क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ उसकी पीडीएफ जो है वो अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, तो उस वीडियो की जो पीडीएफ होती है वो आपके लिए बिल्कुल फ्री होती है। तो दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ भी आप डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना होता है, पीडीएफ बिल्कुल फ्री है दोस्तों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ है। तो आपके लिए वीडियो ये पीडीएफ अगर डाउनलोड करनी है तो आप डाउनलोड डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, वर्ष का लंबा दिन कौन सा होता है? मतलब वर्ष का सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए बाईस दिसंबर, ऑप्शन बी इक्कीस सितंबर, ऑप्शन सी है दोस्तों आपका तेईस मार्च एंड ऑप्शन डी है आपका दोस्तों इक्कीस जून। तो आपको बताना है कि वर्ष का सबसे लंबा दिन कौन सा होता है। तो दोस्तों वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है इक्कीस जून का। इक्कीस जून को जो दिन होता है उसमें जो दिन होता है वो सबसे लंबा दिन होता है, उससे बड़ा दिन पूरे साल में कभी भी नहीं होता है। तो सबसे लंबा दिन वर्ष का होता है इक्कीस जून। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत द्वारा स्वतः निर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम बताइए। मतलब ऐसे एयरक्राफ्ट का आपको नाम बताना है जिसको भारत ने खुद बनाया है।
तो ऑप्शन है आपके option A BrahMos, option B Chetak, option C East and option D Tejas. तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि ब्रह्मोस है एक मिसाइल है, ये कोई एयरक्राफ्ट नहीं है। तो दोस्तों भारत द्वारा स्वतः निर्मित जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है उसका नाम है तेजस। तेजस एक लड़ाकू विमान है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा option D Tejas. Next question है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर है जो सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? निम्नलिखित में से कौन सा जानवर है दोस्तों जो सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट के आपके ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए कुत्ता, ऑप्शन बी बंदर, ऑप्शन सी चूहा एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो सबसे पहले अंतरिक्ष में जानवर भेजा गया था वो कुत्ता था। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कुत्ता। तो दोस्तों इस कुत्ते का मैं आपको नाम बता देता हूँ, कभी कभी इस कुत्ते का नाम भी पूछ लेते हैं। इस कुत्ते का नाम था दोस्तों Laika, L A I K A. Laika नाम का जो कुत्ता था जिसको सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए लाइका, मतलब कुत्ता। इस कुत्ते का नाम था लाइका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सन 2020 का ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किया जाएगा? सन 2020 का जो ओलंपिक खेल है वो कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए टोक्यो में, ऑप्शन बी पेरिस में, ऑप्शन सी बीजिंग में एंड दोस्तों ऑप्शन डी है रियो डी जेनेरियो। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए टोक्यो। तो दोस्तों जो नेक्स्ट साल से अभी पंद्रह दिन बाद भी नई साल आ जाएगी, तो नई साल मतलब 2020 में जो ओलंपिक खेल शुरू होने जा रहे हैं वो दोस्तों टोक्यो में शुरू होने जा रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके किसी भी एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा। तो सन 2020 के जो ओलंपिक हैं वो कहाँ आयोजित किए जाएंगे? टोक्यो में। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten, H one N one virus किस बीमारी को फैलाते हैं? तो ये वायरस का नाम है एच वन एन वन। ये जो वायरस है वो किस बीमारी को फैलाता है? तो ऑप्शन है आपके option A AIDS, option B cancer, option C swine flu and option D है दोस्तों आपका प्लेग। तो दोस्तों जो H one N one virus है वो स्वाइन फ्लू को फैलाता है। तो इस क्वेश्चन में इस क्वेश्चन को घुमा के कभी-कभी एग्जाम्स में ऐसे भी पूछ लेते हैं कि स्वाइन फ्लू किस वायरस के कारण होता है, तो आपके लिए उसका आंसर कौन सा होगा? H one N one virus. Swine flu H one N one virus के कारण होता है। तो दोस्तों ये थे आपके वीडियो के दस क्वेश्चंस। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण थी आपके लिए, आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आपसे कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। तो दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching. और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फ्री में डाउनलोड करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके मैं इसका पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से जाके आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। उम्मीद करता हूँ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।